नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग Bihar SSC में अब तक पूछे गए सभी प्रश्नों का subject wise study कर रहे हैं। इससे आपकी तैयारी को सटीक डायरेक्शन और परीक्षा में शानदार लाभ मिलेगा। आज हम लोग साइंस सीरीज में केमिस्ट्री के पार्ट टू वीडियो देखेंगे। सभी प्रश्न अति महत्वपूर्ण है, साथ में महत्वपूर्ण प्रश्न भी बताएंगे जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का कि वातावरण में सर्वाधिक प्रचुर गैस कौन सा है, यानी कि वायुमंडल में सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सा गैस पाया जाता है, तो नाइट्रोजन पाया जाता है, अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन पाया जाता है। ठीक है, इस टाइप के तीन चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे वायुमंडल में सबसे ज़्यादा हो गया नाइट्रोजन, और एक आता है कि भूपर्पटी में सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है, तो वो है ऑक्सीजन। मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला तत्व कौन सा है, तो वो भी है ऑक्सीजन। यानी कि मानव शरीर में और भूपर्पटी में ये दोनों में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। अब ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला तत्व है वो है हाइड्रोजन। ब्रह्मांड में पूछे या तो सूर्य में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला गैस कौन सा है, तो वो भी है हाइड्रोजन। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। नाइट्रोजन से और भी एक क्वेश्चन याद रख सकते हैं, जैसे पूछा जाता है कि यूरिया में सबसे ज़्यादा कौन सा पाया जाता है गैस, तो नाइट्रोजन पाया जाता है। कितना पाया जाता है ये भी पूछा जाता है, तो छियालीस प्रतिशत पाया जाता है, ये ध्यान रखना है। ठीक है, तो नाइट्रोजन से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और नाइट्रोजन से एक और आ जाता है ना कि जैसे कि दलहनी फसल में जो है वो इसका नाइट्रोजन का प्रयोग जो होता है वो किस रूप में होता है, तो नाइट्रेट के रूप में होता है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोपाल गैस त्रासदी के लिए कौन सी बहुराष्ट्रीय कंपनी जिम्मेदार थी, तो इसका करेक्ट आंसर है यूनियन कार्बाइड कंपनी का नाम था, यूनियन कार्बाइड। इससे ज़्यादा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो बार बार कई बार एग्जाम में पूछा गया कि कौन सा गैस रिसाव हुआ था, कई बार एग्जामों में रिपीट हुआ और हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो उसको ध्यान रखना है। मिथाइल आइसोसाइनेट, भोपाल गैस त्रासदी में जो कौन सा गैस रिसाव हुआ था, तो वो हुआ था आई, मिथाइल आइसोसाइनेट। और ये घटना कब हुआ था, तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण हरित गैस है, हरित गृह गैस है, यानी कि ग्रीन हाउस गैस इनमें से कौन सा है, ये पूछा गया। तो कार्बन डाइऑक्साइड सबसे खतरनाक होता है, सबसे ज़्यादा वैश्विक तापमान के लिए उत्तरदायी होता है कार्बन डाइऑक्साइड ही होता है। ठीक है, तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड ये, ये ग्रीन हाउस गैस है। तो ग्रीन हाउस गैस से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा है, कभी पूछ देगा कौन सा नहीं है, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट है आपको याद रखना है। जैसे ग्रीन हाउस गैस है carbon dioxide, nitrous oxide, methane, जल बाष्प, ओजोन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये सब क्या ग्रीन हाउस गैस है। एक बार फिर से समझिए, देखिए ग्रीन हाउस गैस इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, उसके बाद मीथेन है और जलबाष्प है, जलबाष्प भी ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है, जलबाष्प हो गया। उसके बाद ओजोन है ओ थ्री वाला, और ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ये सभी क्या है, ग्रीन हाउस गैस है। तो इसे ध्यान रखना है, कभी किसी प्रकार के क्वेश्चन इससे हमेशा आते रहता है, आप आसानी से टिक कर देंगे। नेक्स्ट है कि सिरके में होता है, तो सिरके में कौन सा एसिटिक अम्ल पाया जाता है, सिरके में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। और इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको ध्यान रखना है कि नींबू और संतरा और खट्टे फलों में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है, सिट्रिक अम्ल हो गया नींबू और संतरा अम्ल में। और दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। और ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का पाया जाता है, तो आमाशय में है ना, आमाशय में या तो पेट में जो होता है वो बनता है कौन सा अम्ल, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है ना, एच सी एल। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन जल में घोलने पर विद्युत का चालन नहीं करता है, तो विद्युत का चालन नहीं करता चीनी, है ना, विद्युत का चालन नहीं करता जल में घोलने पर क्या, चीनी को, ठीक है। चीनी से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो वो भी यहाँ पर रिवाज कर लेंगे। देखिए किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने का शानदार तरीका ये होता है कि जब भी आपके सामने कोई क्वेश्चन है तो उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है सबको एक साथ रिविजन करना चाहिए। इससे बहुत कम समय में आपकी बेहतर तैयारी हो जाती है और एग्जाम में क्या है आपका कन्फर्म भी रहता है, वहाँ पर कन्फ्यूजन नहीं होता है और आसानी से आप टिक करते हैं। तो आपको ये सब चीज़ें ध्यान रखना है। जैसे कि यहाँ पर कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जी इस चैप्टर से जो पूछा जाता है, जैसे कि चीनी सबसे बड़ा चीनी उत्पादक राज्य कौन सा है, तो उत्तर प्रदेश है। राष्ट्रीय शर्करा संस्थान कहाँ है, तो वो कानपुर में है, कहाँ, यूपी के कानपुर में, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। अच्छा एक क्वेश्चन और आता है, जैसे विद्युत का चालन से आया है तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि विद्युत का सुचालक अधातु कौन सा है, एकमात्र विद्युत का सुचालक अधातु है ग्रेफाइट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी सिक्स, हाइबर प्रक्रम औद्योगिक उत्पादन हेतु प्रयुक्त होता है। तो हाइबर प्रक्रम का जो प्रयोग होता है ये अमोनिया उत्पादन में हाइबर विधि का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और यहाँ एक क्वेश्चन ये आता है कि हाइबर विधि में जो अमोनिया उत्पादन में उत्प्रेरक का काम कौन करता है, तो उत्प्रेरक होता है लोहा, एफ ई, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन इसी तरह आता है वनस्पति तेल से वनस्पति घी के निर्या निर्माण में प्रयुक्त गैस है, तो कौन सा गैस है, वो हाइड्रोजन है। और उत्प्रेरक के रूप में कौन काम करता है, तो निकेल। वनस्पति तेल से वनस्पति घी के निर्माण में यूज होने वाला गैस है हाइड्रोजन और उत्प्रेरक है निकेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा अम्ल कांच को घोल सकता है, तो इसमें है नाइट्रिक अम्ल है, जो कि नाइट्रिक अम्ल नहीं, कौन सा अम्ल कांच को घोल सकता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, कौन सा अम्ल कांच को घोल सकता है? तो ये हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल है। देखिए यहाँ ऑप्शन में ध्यान देना है, ये का यहाँ कंफ्यूजन वाला है, एक ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, यहाँ हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल। तो ध्यान रखना है जो हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल है ये कांच को घोल सकता है ना, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर चार, जो कि हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल है, ये कांच को घोल सकता है। अच्छा, आमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है, कौन सा अम्ल बनता है? तो ये वाला हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है ना, एच सी एल। तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट है कि ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला है हाइड्रोजन। अगर सूर्य में भी पूछे सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, तो वो है हाइड्रोजन। तो इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन आता है सबको यहाँ पर रिवीजन करेंगे। मानव शरीर में और भू प्रकृति में सबसे ज़्यादा पाया जाता है ऑक्सीजन, वायुमंडल में सबसे ज़्यादा पाया जाता है नाइट्रोजन। अच्छा, हाइड्रोजन से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक जगह एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। जैसे सबसे हल्की गैस कौन सा है? तो हाइड्रोजन है। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? हाइड्रोजन को कहा जाता है। हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? तो तीन समस्थानिक होते हैं। कौन कौन सा समस्थानिक है? प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ट्राइटियम। क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछ दिया जाएगा इनमें से कौन सा हाइड्रोजन के समस्थानिक नहीं है, तो उसमें चार नाम दिया रहेगा, तो इस तीनों को याद रखना है, प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ट्राइटियम, ये हाइड्रोजन के समस्थानिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह पदार्थ जो ठोस के रूप में द्रव अवस्था में द्रव अवस्था से कम घनत्व वाला होता है, वह पदार्थ जो ठोस के रूप में, जैसे जब वो ठोस के रूप में रहता है और वो द्रव के अवस्था में जब रहता है तो उससे कम घनत्व होता है, कब? जब ठोस में रहता है। तो ऐसा एक, ऐसा एकमात्र जो कि अद्वितीय इसका रहता गुण है वो जल का ही है ना, जल का है, इसका आंसर हो गया जल। अच्छा, जल का अधिकतम घनत्व कितने डिग्री सेल्सियस पर होता है? तो वो होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। जल का आयतन न्यूनतम होता है चार डिग्री सेल्सियस पर ही। नेक्स्ट है, सबसे अधिक आघातवर्ध्य धातु कौन सी है? तो सबसे अधिक आघातवर्ध्य धातु है सोना, ठीक है। सोना का प्रतीक क्या होता है? ए यू। इसकी परमाणु संख्या कितना है? तो उन्यासी है। सोना का परमाणु संख्या उन्यासी हो गया। सर्वाधिक सोना का उत्पादक राज्य कौन सा है? तो वो है कर्नाटक। और सबसे ज़्यादा सोना का उत्पादन किस देश में होता है? तो वो है चीन में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस सूर्य में प्रमुख है? तो सूर्य में सबसे ज़्यादा कौन सा पाया जाता है? तो हाइड्रोजन। ब्रह्मांड में पूछे तो हाइड्रोजन, वायुमंडल में पूछे तो नाइट्रोजन, और मानव शरीर और पृथ्वी के क्रस्ट में यानी कि पृथ्वी के भूपृष्ठ में कौन सा? तो वो ऑक्सीजन है सबसे ज़्यादा। नेक्स्ट है कि वातावरण में रासायनिक निष्क्रिय गैस उपस्थित है। इससे कई क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रख लेना है कि रासायनिक निष्क्रिय गैस यानी नोबेल गैस कौन कौन सा है उसे याद रख लेना चाहिए, ठीक है। इसमें अलग अलग ऑप्शन के देकर क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, तो इसमें से जैसे आप अगर जानेंगे कि निष्क्रिय गैस कौन सा है तो आसानी से टिक कर देंगे। जैसे इसमें है क्या है, हीलियम और नियॉन और है आर्गन क्रिप्टॉन और जेनॉन और है रेडोन, ये सब अक्रिय गैस है। तो ऑप्शन में देखिए कौन सा है, तो आर्गन है ना, यहाँ अक्रिय गैस है, निष्क्रिय गैस है, तो ये है ऑप्शन नंबर दो, इसका आंसर हो जाता है, ठीक है। तो इसे याद कैसे रखना है, देखिए छः है हीलियम नियोन और आर्गन क्रिप्टॉन जीनॉन और रेडोन, ऐसे याद रख लेना है। हे ना अगर करके जीरो रन, हे ना यानी हीलियम नियोन अगर करके यानी कि आर्गन क्रिप्टॉन जीरो रन यानी जीनॉन और रेडोन, तो ऐसे याद रख लेना। नेक्स्ट है कि एक तत्व जो प्रकृति में नहीं मिलता परंतु इसे कृत्रिम रूप से बनाया जा सकता है, तो ये एकमात्र यही है, वो है प्लूटोनियम, ठीक है। प्लूटोनियम जो कि प्रकृति में नहीं मिलता है, कृत्रिम रूप से इसे बनाया जाता है। प्लूटोनियम, प्लूटोनियम का संकेत क्या होता है, तो पी यू होता है। इसकी परमाणु संख्या कितनी है, चौरानवे है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर हो जाएगा सिक्सटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा सीमेंट का प्रमुख अवयव है? तो चूना पत्थर और लाइम स्टोन ये सीमेंट का प्रमुख अवयव है। अब सीमेंट से यहाँ दो क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, कौन सा, कि सीमेंट को जमने की दर को कम करने के लिए क्या मिलाया जाता है, तो जिप्सम मिलाया जाता है, ठीक है। जल्दी जमे नहीं तो उसको आसानी से काम कर ले, उसके बाद जमे, तो इसके लिए जमने की दर को कम करने के लिए जिप्सम मिलाया जाता है। सीमेंट की खोज किसने किया, तो जोसेफ आस्पदिन ने किया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गर्म करने पर सर्वाधिक फैलता है? तो सर्वाधिक फैलता है वो वायु है ना, सर्वाधिक फैलता है गर्म करने पर सबसे ज़्यादा, इसमें से सबसे ज़्यादा फैलेगा वायु, तो ये ध्यान रखना है। वायु क्या है, एक मिश्रण है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि उस धातु को पहचानिए जिसकी प्रकृति विषैली नहीं है, तो विषैली नहीं है इसमें से ये स्वर्ण, सोना जो है ये विषैली नहीं होता है। बाकी जैसे क्रोमियम, कैडमियम और कोबाल्ट ये विषैली प्रकृति का है, ठीक है। और सोना का संकेत क्या है, ए यू है, और इसका परमाणु संख्या कितना है, तो उन्यासी है। सोना का सर्वाधिक उत्पादन वाला राज्य कौन सा है, तो कर्नाटक है। और सर्वाधिक उत्पादन देश कौन सा है, तो वो है चीन। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा परमाणु संरचना के सिद्धांत से संबंधित नहीं था, तो इसका करेक्ट आंसर है ये मैडम क्यूरी जो है ये परमाणु से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। मैडम क्यूरी परमाणु सिद्धांत से संबंधित नहीं है। बाकी परमाणु सिद्धांत से जॉन डाल्टन, रदरफोर्ड और नील्स बोर ये परमाणु सिद्धांत से संबंधित है। अब कैसे है देखिए, पहले तो ये सिंपल परमाणु सिद्धांत किसने दिया, तो जॉन डाल्टन ने दिया। अब परमाणु में एक केंद्रीय नाभिक होता है, यह सिद्ध किसने किया, तो रदरफोर्ड ने किया था, ठीक है। और नाभिक के चारों ओर नियत ऊर्जा स्तरों की अवधारणा किसने दिया, तो नील्स बोर ने दिया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस धातु के यौगिक कुछ शीशों तथा साबुन दोनों के घटक हैं, किसका, पोटेशियम के। पोटेशियम के यौगिक कुछ शीशों तथा साबुन दोनों के घटक है। पोटेशियम से एक क्वेश्चन ये आता है कि पोटेशियम को किस में रखा जाता है, तो याद रखना है आपको पोटेशियम और सोडियम ये दोनों को मिट्टी तेल में रखा जाता है, और फास्फोरस को किस में रखा जाता है, तो जल में रखा जाता है। नेक्स्ट है कि इस तत्व का परमाणु भार मानक के रूप में लिया जाता है, तो परमाणु भार जो है ना किसका मानक के रूप में लिया जाता है, कार्बन का, है ना। कार्बन का जो है भार जो है वो मानक के रूप में लिया जाता है। देखिए परमाणु के सभी नाभिकों को मापने के लिए कार्बन ट्वेल्व, कार्बन बारह का प्रयोग किया जाता है ना, कार्बन ये बारह का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अच्छा, कार्बन की परमाणु संख्या कितनी है? तो पर, उसका है छः, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है कि हीरा किसका अपरूप है, तो आपको याद रखना है हीरा, ग्रेफाइट और कोयला ये सभी कार्बन का अपरूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी है, तो हाइड्रोजन का तीन समस्थानिक है, कौन कौन सा? प्रोटियम, ड्यूटीरियम और ट्राइटियम। हाइड्रोजन से कई क्वेश्चन पूछा जाता है, तो सब एक बार रिवाइज कर ले, रिवाइज कर लेना है, आपको पहले बता चुके हैं, आप भी रिवाइज कर लीजिएगा ना। नेक्स्ट है कि पिच ब्लेंड किसका अयस्क है, तो पिच ब्लेंड किसका अयस्क है? ये यूरेनियम का अयस्क है। इस टाइप के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में बार बार रिपीट होता है, इंपॉर्टेंट जैसे कि किसका अयस्क है, कुछ यहाँ पर रिवीजन करेंगे। जैसे कि पिच ब्लेंड का है कि कई बार एग्जाम में पूछा जाता है ना, पिच ब्लेंड किसका अयस्क है, तो यूरेनियम का। एक है मोनाजाइट किसका अयस्क है, तो थोरियम का अयस्क है। सीनेबार किसका अयस्क है, तो पारा का है। गेलेना किसका है, तो सीसा का है। और केलेमाइन किसका अयस्क है, तो जस्ता का है। इसे याद ऐसे रख लेना है, केला संस्था है, यानी कि केलेमाइन जस्ता का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिश्र धातु एल्युमिनियम ब्रॉन्ज में उच्चतम अनुपात में उपस्थित तत्व है, तो ये है सबसे ज़्यादा रहता है इसमें तांबा, ठीक है। ब्रॉन्ज यानी कि कांसा, कांसा किसका मिश्रण है, तो है टीन और टीन और किसका, तांबा का, ठीक है। तो इसे याद रखना है, काटता है ना, काटता यानी कांसा किसका मिश्रण है, टीन और तांबा का मिश्रण है, तो ऐसे इसको याद रख लेना है, ठीक है। और एक आता है पीतल किसका मिश्रण है, तो पीतल मिश्रण है तांबा और जिंक का, तो इसे याद रखना है पिताजी है ना, पिताजी यानी पीतल, तांबा और जिंक का मिश्रण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री में पूछा हुआ है कि ओ कार्बनिक यौगिकों से संश्लेषित प्रथम कार्बनिक यौगिक था, तो ओ कार्बनिक यौगिकों से संश्लेषित प्रथम कार्बनिक यौगिक था यूरिया, ठीक है। कई बार एग्जाम में, कई एग्जामों में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यूरिया से बीपीएससी में एक बार पूछा गया था, क्या मालूम, यूरिया का सूत्र से क्वेश्चन पूछ लिया कि यूरिया में क्या है, तो याद रखना है इसमें एन भी है, एच भी है और कार्बन भी है, ऑक्सीजन भी है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ऑप्शन में इसी तरह दिया था ना, तो ध्यान रखना आपको। इसका सूत्र होता है N H two C O N H two, ठीक है। ये चारों है, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन। तो कई ऑप्शन में किसी में सिर्फ दो ये दो दिया, किसी में तीनों दिया, किसी में एक ही दिया, तो किसी में चारों दिया, तो चारों वाला आंसर है नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन, ये यूरिया में पाया जाता है, ठीक है। यूरिया से और कौन सा कौन सा कौन सा आता है, तो एक आता है ना ये वाला कि यूरिया में सबसे ज़्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है, तो नाइट्रोजन है, है ना, कितना, छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन है। नेक्स्ट है कि वुर्ट्ज अभिक्रिया इसे प्राप्त करने हेतु प्रयुक्त होती है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये एल्केन प्राप्त करने के लिए वुर्ट्ज अभिक्रिया प्रयुक्त होता है, ठीक है। और एल्केन का सूत्र पूछा जाता है, ठीक है ना, एल्केन, एल्किन और एल्काइन का सूत्र पूछा जाता है, तो एल्केन का सूत्र हो जाता है C एन, है ना, C N H two N plus two. और एक होता है एल्किन, है ना, एल्किन का सूत्र हो जाता है सिर्फ ये वाला होगा C N H two N. और एक होता है एल्काइन, एल्काइन, एल्काइन में क्या है, यहाँ माइनस हो जाएगा, है ना, C N H two N minus two हो जाएगा एल्काइन का सूत्र। तो ऐसे याद रख लेना है। नेक्स्ट है कि सिरके का पीएच मान लगभग होता है, तो सिरका का पीएच मान होता है कितना, तीन के आसपास होता है, ठीक है, तीन होता है सिरका का पीएच मान। अब सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है ये पूछा जाता है, तो एसिटिक अम्ल पाया जाता है। अच्छा, पीएच मान का खोज किसने किया, तो सोरेनसन ने किया था। पीएच का मान में क्या होता है, एक पूछा जाता है कि उदासीन जो होता है वो कितने पर होता है, तो जिसका पीएच मान सात होता है, सात के बराबर वो उदासीन होता है। सात से नीचे जो होता है अम्लीय, सात से ऊपर जो होगा वो क्षारीय। नेक्स्ट है कि ग्लिसरॉल में प्राथमिक एल्कोहलिक समूहों की संख्या कितनी है, तो इसमें है दो, है ना। ग्लिसरॉल में प्राथमिक एल्कोहल सम-, समूहों की संख्या होती है दो, और द्वितीयक अल्कोहल समूहों की संख्या पूछे तो वो है एक, ठीक है, एक होती है। मतलब ग्लिसरॉल में प्राथमिक एल्कोहलिक समूहों की संख्या दो होती है और द्वितीयक जो होता है, द्वितीयक एल्कोहलिक समूहों की संख्या एक होता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि किस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है, तो एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। सबसे अच्छा, सबसे उच्च कोटि का कोयला कौन सा है, तो एंथ्रासाइट कोयला, कोयला है। ये कई बार एग्जाम में रिपीट होता है एक क्वेश्चन, ठीक है, तो इसे ध्यान रखना है। सबसे उच्च कोटि का कोयला, अ, एंथ्रासाइट है क्योंकि इसमें कार्बन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, है ना। और कोयला से क्वेश्चन ये ध्यान रखना है कि कोयले का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है, तो अभी वर्तमान में छत्तीसगढ़ सबसे ज़्यादा कोयला उत्पादन करता है। और भंडारण में पूछे तो वो है झारखंड। सबसे ज़्यादा कोयला का उत्पादक देश कौन सा है, तो वो है चीन, दूसरे नंबर पर है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रासायनिक प्रतिक्रिया का उदाहरण है। रासायनिक प्रतिक्रिया एक होता है भौतिक प्रक्रिया, तो भौतिक प्रक्रिया परिवर्तन उसे कहते हैं जिसको उस प्रक्रिया को दोबारा दोहराया जा सके, और रासायनिक परिवर्तन जिसे दोबारा उसे दोहराया ना जा सके, ठीक है, सिंपल में ये समझ लीजिए। तो जैसे मोमबत्ती का जलना इसमें रासायनिक प्रक्रिया का उदाहरण है। और जैसे बर्फ़ का पिघलना, तो बर्फ़ क्या हुआ, ठोस में था, पिघला वो जल हो गया, फिर जल को आप बर्फ़ में बदल सकते हैं, तो ये सब क्या हो गया, भौतिक परिवर्तन हो गया। तो यहाँ मोमबत्ती का जलना ये हो गया रासायनिक परिवर्तन। अगर सिंपल पूछे तो मोमबत्ती का पिघलना, तो वो हो जाता है भौतिक परिवर्तन, तो ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि सोना का संकेत क्या है, तो सोना का संकेत है ए यू, ठीक है, और सोना का परमाणु संख्या कितना है, तो उनासी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइका क्या है, तो माइका क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर है कि विद्युत का कुचालक है। माइका किसे बोलते हैं मालूम, अबरख को, अबरख को ही इंग्लिश में बोलते हैं माइका। और अबरख का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है, तो वर्तमान में चीन है सबसे ज़्यादा अबरख उत्पादक, पहले भारत था, ठीक है, अब लेकिन चीन है। अबरख का सर्वाधिक उत्पादक राज्य या तो भंडारण पूछे या तो उत्पादक राज्य पूछे तो दोनों है आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है 81, क्वेश्चन नंबर 81 में क्या पूछा है कि पीतल किसका मिश्रण है, तो इसे याद कैसे किए थे, पिताजी, है ना, पिताजी, पिताजी यानी तांबा और जिंक कहाँ है, यहाँ। इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थ्री। और का-, कांसा किसका मिश्रण है ये पूछे तो बोल देना काटता, यानी कि कांसा है टीन और तांबा का मिश्रण है। नेक्स्ट है 82, एक तत्व का परमाणु भार बराबर होता है, तो एक तत्व का परमाणु भार जो होता है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की कुल संख्या होती है ना, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉनों की कुल योग होता है, परमाणु भार होता है उसका। नेक्स्ट है कि एक रासायनिक पदार्थ जिसका इस्तेमाल एक मैग्नेटिक टेप की परत चढ़ाने के लिए किया जाता है तो वो क्या है, फेरिक ऑक्साइड होता है, वो क्या है, फेरिक ऑक्साइड। नेक्स्ट है कि सोने के आभूषण बनाते समय इसमें क्या मिलाया जाता है, तो सोने के आभूषण बनाते समय तांबा मिलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आतिशबाजी में हरा रंग निम्न की उपस्थिति के कारण होता है, तो देखिए यहाँ दो क्वेश्चन आता है, आतिशबाजी में हरा रंग किसके कारण होता है, तो वो होता है बेरियम के कारण, और लाल रंग किसके कारण होता है, तो स्ट्रोंशियम के कारण होता है। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सी बेसेस की विशेषता नहीं है, तो इसका आंसर है क्वेश्चन नंबर हो गया, इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर एक कि लिटमस लाल हो जाता है, ये बेसेस की विशेषता नहीं है। बाकी एसिड के साथ मिलकर लवण बनाता है, ये सही है, ये कड़वा स्वाद होता है, ये सही है, पानी डालने पर हाइड्रोक्साइड आयनों का उत्पादन करता होता है, ये भी सही है। देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रख लेना है, जैसे एक क्षार होता है, एक अम्ल होता है, ठीक है, तो क्षार लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है और अम्ल जो है वो नीले लिटमस को लाल कर देता है। नेक्स्ट है 87, फिटकरी गंदे पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है, तो इसका करेक्ट आंसर है स्कंदन, है ना, स्कंदन के द्वारा। फिटकरी गंदे पानी को किस प्रक्रिया द्वारा, तो स्कंदन द्वारा ये, उम, पानी को स्वच्छ करती है। पानी को स्वच्छ करने में एक क्वेश्चन और आता है इस तरह का कि जल के शुद्धिकरण में किस गैस का प्रयोग किया जाता है, तो क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि मोती मुख्य रूप में बना होता है, तो मोती जो होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट होता है ना, इसका करेक्ट आंसर होता है option number three, calcium carbonate. और संगमरमर का रासायनिक नाम क्या है मालूम, तो यही है कैल्शियम कार्बोनेट, दोनों वही है। मोती या संगमरमर भी कैल्शियम कार्बोनेट ही होता है, C A C O three. Next है किस तरल को सार्वभौमिक विलायक के रूप में जाना जाता है, तो सार्वभौमिक विलायक के रूप में जाना जाना जाता है किसको, अल्कोहल को। नेक्स्ट है कि पेंसिल में इनमें से किसका उपयोग किया जाता है, तो ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है पेंसिल में। ग्रेफाइट से और कौन क्वेश्चन आता है, तो ये कहता है ये कि ग्रेफाइट किसका अपरूप है, तो कार्बन का है। और एक क्वेश्चन इससे ये पूछा जाता है कि विद्युत का सुचालक एकमात्र अधातु कौन सा है, तो ग्रेफाइट है। अच्छा, एक क्वेश्चन और भी आता है ग्रेफाइट से कि परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में कौन कार्य करता है, तो ग्रेफाइट करता है। दो, दो करता है ना, ग्रेफाइट और भारी जल भी करता है, तो ग्रेफाइट भी करता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि नन स्टिक खाना पकाने के बर्तनों के ऊपर किस पदार्थ का आवरण होता है? तो इस पर होता है टेफ्लॉन का आवरण, आवरण होता है। नेक्स्ट है 92, तो हवा क्या है? हवा एक मिश्रण है। देखिए एक मिश्रण होता है, एक यौगिक होता है। यौगिक उसे कहते हैं जो कि दो पदार्थों का निश्चित अनुपात में मिस-, अति, उसका मिक्सचर होता है, मिला हुआ होता है, वो होता है यौगिक। आप बिना किसी अनुपात का अगर मिला हुआ रहता है तो वो होता है मिश्रण। नेक्स्ट है कि लोहे का गैल्वेनाइज यानी कि कलई करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो लोहे पर जो परत चढ़ाया जाता है जस्ता का परत चढ़ाया जाता है, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है? इस प्रक्रिया को गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है, यशदी लेपन कहा जाता है। क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है कि लोहे को जंग से बचाने के लिए किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो जिंक का परत चढ़ाया जाता है। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन हरित गृह गैस है? तो ग्रीन हाउस गैस कौन सा है? तो हमेशा याद रखना है कौन कौन सा है, चार पाँच है, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है ताकि एग्जाम में पूछा जाता है तो आपसे आसानी से बन जाए। तो इसमें से कौन सा है? तो मीथेन, यहाँ पर देखिए मीथेन ये ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है। और कौन कौन सा है इसे याद रख लेना, जैसे कि ग्रीन हाउस गैस में कार्बन डाइऑक्साइड आ जाता है, नाइट्रस ऑक्साइड आ जाता है, ओजोन है और क्लोरोफ्लोरोकार्बन है और जल वाष्प है, ये सब हरित गृह गैस यानी ग्रीन हाउस गैस है। नेक्स्ट है 95, 95 में है कि जब कोयला जलता है तो क्या होता है? जब कोयला जलता है तो रासायनिक ऊर्जा तापीय ऊर्जा में बदल जाती है। अब कोयला से क्वेश्चन, अब क्या है, दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो पूछा जाता है, आप रिवीजन करें जरूर कि कोयला सबसे उच्च कोटि का कोयला एंथ्रासाइट कोयला होता है। जैसे सबसे अधिक कार्बन किस कोयले में होता है? एंथ्रासाइट कोयला में होता है। सबसे ज़्यादा कोयला का उत्पादन किस राज्य में? छत्तीसगढ़ में। सबसे ज़्यादा कोयले का भंडारण वो है झारखंड में। सबसे ज़्यादा कोयला किस देश में होता है? तो वो है चीन में। दूसरे नंबर पर है भारत। नेक्स्ट है स्निग्ध हाइड्रोकार्बन किससे निकाली गई है? तो स्निग्ध हाइड्रोकार्बन ये पेट्रोल से निकाला गया है। नेक्स्ट है कि खारा पानी में लोहे के लवण से क्या होता है? खारा पानी में लोहे के लवण से पीला धब्बा हो जाता है। नेक्स्ट है कि सेफ्टी ग्लास को बुलेट प्रूफ ग्लास के रूप में प्रयोग किया जाता है, क्योंकि सेफ्टी ग्लास को बुलेट प्रूफ ग्लास के रूप में प्रयोग किया जाता है क्योंकि उच्च तनाव को झेल लेता है। नेक्स्ट है कि प्राकृतिक पॉलीमर का उदाहरण है, तो इसका करेक्ट आंसर है कि ये कार्बोहाइड्रेट्स का उदाहरण है, है ना। प्राकृतिक पॉलीमर का उदाहरण है कौन? कार्बोहाइड्रेट्स। नेक्स्ट है कि धातु डाइल्यूट ऑक्साइड से डैश विस्थापित करता है, तो धातु डाइल्यूट ऑक्साइड से क्या हाइड्रोजन विस्थापित करता है। देखिए धातु डाइल्यूट से ऑक्साइड से प्रतिक्रिया करके आयरन क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस बनाता है, ये ध्यान रखना है। अगर हाइड्रोजन कहीं ऑप्शन नहीं रहे तो आयरन क्लोराइड भी बनाता है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। और हाइड्रोजन यहाँ आंसर है तो हाइड्रोजन से कितने क्वेश्चन, कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे हल्की गैस हाइड्रोजन, भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? हाइड्रोजन। ब्रह्मांड में सबसे अधिक गैस कौन सा है? तो वो है हाइड्रोजन। देखिए वायुमंडल में पूछे तो वो नाइट्रोजन है, लेकिन ब्रह्मांड की बात करें तो वो है हाइड्रोजन। सूर्य में सबसे ज़्यादा कौन सा है गैस है? तो वो है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक है? तो वो है तीन। कौन कौन सा है? तो आ, वो है ना प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। और हाइड्रोजन की खोज किसने किया? तो हेनरी कैवेंडिश ने किया। तो दोस्तों इस तरह से केमिस्ट्री से पूछा गया सभी प्रश्नों का पार्ट टू वीडियो होता है समाप्त। और पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत किसने किया? तो थॉमस मुनरे ने किया था 1820 में, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और आज का क्वेश्चन है कि राज्यसभा में कितना सदस्य को मनोनीत किया जाता है, इसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी-छोटी बातों में खोने ना दें, पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद दोस्तों।